कथा कहते हैं कि आपने जिसको अपना गुरू बनाया है जिसे आप अपना गुरू मानते हैं उसके भीतर कोई दोश न देखिये वो चाहे भले अनपड हो उसे कुछ नहीं आता हो लेकिन फिर भी आपकी निष्ठा आपका विस्वास ही आपकी मनो कामनाओं की पूर्दी कराएगा गुरू की सेवा होनी चाहिए गुरू का सम्मान होना चाहिए गुरू को क्या कोई भगवान की तुल्ला नहीं दी गई कहा गया गुरूर ब्रह्मा किसी ने कहा ब्रह्मा जी है कहा नहीं कहा गुरूर विश्णू कहा भगवान विश्णू कहा नहीं गुरूर देव महेषवर, क्या भग्वान-शंकर है कहा नहीं, फिर गुरू क्या है, कहा गुरू साक्षात परम्रम्ह तस्क्राइज गुरु वेई नमा. गुरुज तो शाक्षात परम्रम में, ब्रह्मा, विश्णु, महेंस इन तीनों से उपर हैं, गुरु में इतनी ख्षमता है, इसलिए अपने गुरु का सम्मान करिए, गुरु का कभी अबमान में होना चाहिए, और महराज एक बात कहें, आज कर लोग गुरुए की जूटी क कसम भी खा लेते हैं, अद्भुत अद्भुत चेला है, अद्भुत गुरु जी, अच्छा एक चेला था गुरु जी का अपने, तो उसने अपने दुकान में गुरु जी की फोटो लगा रखी थी, तो उसके एक मित्र ने पूछा, का भाई ये बताओ, गुरु जी की में क्यों लगा रखे हो, उसने का बताओं, या बताओ, का जब ग्राहक आते हैं न, तो सो की किताब रहती है, तो मैं डेड़ सो बोलता हूं, तो ग्राहक मानते नहीं हमारी बात को, और मैं ठक गया हूं, जूट तो बोलना ही पड़ता है, अगर दुकान चलानी है, का फिर का इसके मैंने गुरु जी की फोटो लगा रखी है, का इससे क्या लाग होगा, का अब कोई ग्राहक आता है, और जैसे ही कहता है कि तुम जूट बोल रहे हो, मैं तुरंत जाता हूं, गुरु जी की फोटो छूट के कह देता हूं, गुरु जी की कसम खा के कह रहा हूं, किसी कि खौल आए के खौन लेकिन भूल से किसी की और किसी की घौब लीज़य तो चलेगा लेकिन वा-घपONE की कसम कभी स appliance में न खाई को बिना गुरू के घ्यान संभव नहीं है बिना फिरू का मिलना संभव नहीं है हिस आत्मा से परमात्मा का मिलन जब तक इस आत्मा और परमात्मा के मद्ध में एक महात्मा नहीं आ जाता तब तक गुरू का मिलना भुगवान का मिलना संभव नहीं है आत्मा परमात्मा के बीच में एक महात्मा का होना आवश्चक है